नमस्कार, आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन है। और उत्तर प्रदेश पुलिस परीक्षा की तैयारी आप सभी लोग कर रहे हैं। समय आपका बहुत नज़दीक भी आ चुका है। तो ऐसे में सबसे ज़रूरी है कि हम लास्ट ईयर के जो क्वेश्चंस हैं उनकी हम अच्छी तरीके से तैयारी कर पाएँ, ठीक है। यानी कि प्रिपरेशन करने के लिए हम जितने भी विगत वर्षों के प्रश्न हैं, विगत वर्षों के जो प्रश्न हैं वो किसी भी परीक्षा के लिए आईना की तरह से काम करते हैं। तो सबसे ज़रूरी हो जाता है कि लास्ट ईयर के जितने भी क्वेश्चन हैं उसको हम अच्छी तरीके से रिवाइज़ कर जाएँ। तो चलिए, लास्ट वीडियोस में हम लोगों ने दो चैप्टर्स देखा था जिसमें औसत, अनुपात और अनुपात समानुपात के चैप्टर्स हम लोगों ने देखे थे। आज हम लोग बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर एक लेकर के आए हैं, प्रतिशत, ठीक है। और साथ ही साथ प्रतिशत में विगत वर्षों में जितने भी प्रश्न पूछे गए हैं, उत्तर प्रदेश पुलिस में, यूपीपी में जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं, उन सभी क्वेश्चनों को हम यहाँ पे सॉल्व करेंगे। तो चल आइए बिना किसी विलंब के हम शुरू करते हैं। देखिएगा, सबसे पहला क्वेश्चन क्या है, पैंसठ का दो सौ प्रति, दो सौ बीस प्रतिशत कितना है। तो देखिएगा, पैंसठ का आपको निकालना है कितना, 220 परसेंट कितना होगा। तो पैंसठ गुणे 220 बटा क्या होगा, 100। जीरो से जीरो कैंसिल कर देते हैं और यहाँ पे अगर एक अंक पर दशमलव लगा दें तो छः दशमलव पाँच गुणे बाईस होगा। इसका मल्टीप्लाई कर दीजिए, बाईस पच्चीस एक सौ दस का जीरो हाथ में आए ग्यारह और बाईस चके एक सौ बत्तीस और ग्यारह कितना हो जाएगा, तो एक सौ बत्तीस, बाईस, बाईस चके एक सौ बत्तीस और ग्यारह जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, आप जोड़ लीजिए कितना होगा, एक सौ तैंतालीस, ठीक है। तो आपका जो सही राइट आंसर है वो कितना होगा, वन फोर्टी थ्री, ठीक है, वन फोर्टी थ्री। चलिए come to the next question. दूसरा क्वेश्चन हमारा देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर भी एक पूछा गया है। उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल परीक्षा 2018 में ये क्वेश्चन पूछा गया है कि 525 का 28 प्रतिशत कितना होगा। 28 प्रतिशत का मतलब 28 बटा सौ, तो 525 गुणे ये हो गया 28 बटा सौ, ठीक है। यहाँ पे अगर हम इसको काटना चाहें तो काट करके छोटा कर सकते हैं, या फिर यहाँ पे दो ज़ीरो हटाएंगे, दशमलव जो है पाँच दशमलव दो पाँच हो जाएगा। पाँच दशमलव दो पाँच का जब हम अट्ठाईस में गुणा करके देख लेते हैं, पाँच सौ पच्चीस गुणे अट्ठाईस कितना होगा, आठ पाँच चालीस का ज़ीरो हाथ में आया चार, आठ दूनी सोलह, चार बीस का शून्य हाथ में आया दो, आठ पाँच चालीस दो बयालीस, दो का गुणा करिए दो पच्चीस दस, दो दूना चार एक पाँच और दो पच्चीस दस, कितना हो जाएगा ज़ीरो ज़ीरो पाँच दो सात चार, कितना हो जाएगा वन फोर्टी सेवन। कौन सा ऑप्शन हमारा सही है, देखिएगा ध्यान से, दो अंक पर दशमलव लगा देंगे तो हमारा जो सही आंसर है एक सौ सैंतालीस। कौन सा ऑप्शन सही है हमारा, ऑप्शन नंबर बी हमारा बिल्कुल सही है। चलिए तीसरा क्वेश्चन भी बिल्कुल आसान है, आपको निकालना है कि 35 का 12 प्रतिशत कितना होगा। तो 35 का आपको निकालना है 12 परसेंट, तो हम निकाल लेंगे बारह बटा सौ। दो अंक दशमलव लगा दिया, कितना होगा? बारह पच्चीस साठ का ज़ीरो, हाथ में आए छः, बारह तीन छत्तीस, छः कितना होगा? बयालीस, और दो अंक दशमलव लगाएँगे कितना हो जाएगा? फोर पॉइंट टू। कौन सा ऑप्शन सही है हमारा? ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिएगा उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल परीक्षा 2018 में यह प्रश्न पूछा गया है कि 450 का 78 परसेंट कितना होगा। तो एक जीरो से एक जीरो कैंसिल कर देते हैं, ये कितना होगा? 4.5 मल्टीप्लाइड 78, 10 से भाग देंगे तो एक अंक पे दशमलव हमारा लग जाएगा, और इसका जब मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आपका होगा 351.0, ठीक है। कौन सा ऑप्शन हमारा सही है? ऑप्शन नंबर ए हमारा बिल्कुल सही है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे दिया है 800 का पचासी परसेंट का 120 परसेंट का आपको 40 परसेंट निकालना है। तो चलिए निकालते हैं। 800 का कितना परसेंट है? पचासी परसेंट का मतलब पचासी बटा सौ, एक सौ बीस परसेंट का मतलब एक सौ बीस बटा सौ, और चालीस परसेंट का मतलब चालीस बटा सौ। ये दो जीरो से दो जीरो कैंसिल कर दिया, एक जीरो से ये कट गया, एक जीरो से आपका ये कट गया, ठीक है। और यहाँ पे देखिएगा आपका ध्यान से सौ बचा हुआ है, इसको थोड़ा सा सॉल्व कर लीजिए। तो आठ गुणे बारह गुणे पचासी आपका है, तो मल्टीप्लाई कर लेते हैं। तो यहाँ पे क्या क्या अंक बचा? आठ बचा है, पचासी बचा है, बारह बचा है, चार बचा है, और नीचे कितना बचा है? सौ बचा है। तो अगर इसको काटना चाहें तो और काट के छोटा कर दीजिए, पाँच दूना दस, बीस बार में कटेगा, पाँच एक कम पाँच, पाँच सत्ते पैंतीस, ठीक है। चार से काटिए, चार एक कम चार, चार पच्चीस बीस, पाँच बचा है। अब यहाँ पे मल्टीप्लाई कर दीजिए, सत्रह गुणे बारह सत्ते चौरासी का चार, हाथ में आए आठ, बारह एकम बारह, आठ कितना हो गया बीस, और बटा कितना हो गया पाँच। आठ से मल्टीप्लाई कर दीजिए, आठ चौक को बत्तीस, आठ दूनी सोलह बटा पाँच कितना होगा, पाँच तिहाई पंद्रह, एक और तीन तेरह बचा, पाँच दूनी दस हो गया, तीन और दो हो गया, पाँच चौके तीस हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे आपका हो गया पाँच चौके तीस, दो बचेगा जीरो, तो कितना होगा पाँच चौक को बीस, तो कितना आपका आंसर हो जाएगा तीन सौ छब्बीस दशमलव चार आपका राइट आंसर होगा। कौन सा ऑप्शन सही है हमारा? ऑप्शन नंबर बी हमारा क्या है, बिल्कुल सही है। तो ये एक प्रश्न देखिएगा, उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल परीक्षा 2019 में पूछा गया है। इसी लेवल के प्रश्न आपके परीक्षा में पूछे जाएँगे, इसलिए विगत वर्षों के प्रश्नों को जरूर देख करके जाइए। हमारी पूरी ये सीरीज एक बार आप जरूर इसको देख करके जाइएगा, ठीक है। किसी संख्या का 45 परसेंट अगर 135 है तो वह संख्या क्या होगी? देखिएगा, मान लिया वो संख्या यक्स है, यक्स का 45 परसेंट कितना के बराबर है, 135 के बराबर है, तो इस यक्स का मान क्या होगा, 135 गुणे सौ बटा कितना हो जाएगा, 45। 45 से कितनी बार में कटेगा, तीन बार में कटेगा, यानी वो संख्या कितनी हो जाएगी, 300। कौन सा ऑप्शन हमारा सही है? ऑप्शन नंबर डी हमारा क्या है, बिल्कुल सही है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
किसी कर्मचारी का वेतन पहले 50 प्रतिशत बढ़ता है, उसके बाद चौवन प्रतिशत। मैंने आपको एक बताया था कि अगर किसी भी, कोई भी दो राशियों में परिवर्तन हो रहा है और एक में परिवर्तन यक्स प्रतिशत का हो रहा है, दूसरे में परिवर्तन वाई प्रतिशत का हो रहा है, तो उसका जो नेट परिवर्तन होता है वो यक्स प्लस वाई बटा प्लस यक्स वाई बटा हंड्रेड होता है। मैंने आपको ये भी बताया था कि अगर मान बढ़ता है तो यक्स का मान पॉजिटिव लेते हैं, अगर मान घटता है तो यक्स का मान निगेटिव लेते हैं। ठीक उसी तरीके से अगर मान बढ़ेगा तो वाई का मान पॉजिटिव और घटेगा तो वाई का मान क्या लेंगे, निगेटिव लेंगे। तो यहाँ देखिएगा, कर्मचारी का वेतन पहले 50 प्रतिशत बढ़ता है, यानी यक्स का मान यहाँ क्या ले लिया हमने 50, फिर उसके बाद चौवन प्रतिशत घटता है तो वाई का मान कितना ले लिया, माइनस चौवन। तो नेट परिवर्तन कितना हो जाएगा, 50 माइनस चौवन प्लस पचास गुणे माइनस चौवन और बटा कितना होता है सौ। ये हमारा फॉर्मूला हमने इस पर सेट कर दिया, ठीक है। ये फार्मूला बहुत सारे चैप्टर्स में लग जाएगा आपका। तो घटाइए इसको, माइनस चार प्लस पचास से कम पचास, पचास दूना सौ, दो से कितनी बार में कटेगा, सत्ताईस बार में कटेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपका हो गया माइनस ट्वेंटी सेवन, तो माइनस चार माइनस ट्वेंटी सेवन कितना आ गया, minus thirty one percent. Minus बता रहा है कि क्या हो रही है, कमी हो रहा है, तो कौन सा ऑप्शन हमारा सही है, इकतीस परसेंट हमारी कमी, यानी ऑप्शन नंबर बी हमारा क्या है, बिल्कुल सही है। चलिए come to the next question, question number आठ की ओर देखते हैं। कहता है कि किसी संख्या का तीन गुना, तो मान लीजिए संख्या क्या है आपका, यक्स है, तो इसका तीन गुना हमने कर दिया, कितना हो गया, तीन गुना। अब उसी संख्या के 50 परसेंट के चार गुना, तो मान लीजिए संख्या हमारा यक्स है, इसका हमने क्या निकाला, 50 परसेंट निकाला, और 50 परसेंट का फिर क्या निकाला, चार गुना निकाला। फिर देखिएगा किसी संख्या का तीन गुना कह रहा था तो हमने पहले संख्या का तीन गुना कर दिया, फिर कह रहा है उसी संख्या के 50 परसेंट के चार गुना में, तो संख्या का हमने 50 परसेंट निकाला और इसका चार गुना कर दिया। इसको किसमें मिलाना है, पहली वाली संख्या जिसका जिसको हमने तीन गुना किया है उसमें हम इसको क्या करेंगे, मिला देंगे। अब मिलाने पर होता क्या है कि मिलाने पर यह जो कुल परिणाम आ रहा है, ये जो नेट परिणाम हमारा आ रहा है, यह संख्या से 200 अधिक हो जाता है, यानी पुरानी वाली जो संख्या, जो ओरिजिनल संख्या हमारी यक्स है, उससे 200 क्या हो जाता है, अधिक हो जाता है। तो फिर से एक बार क्वेश्चन देखिएगा, कहता है कोई संख्या, तो हमने एक संख्या मान लिया, वो संख्या हमारा क्या है, एक्स है। यक्स का हमने क्या किया, तीन गुना कर लिया। फिर अब क्या किया, यक्स के 50 परसेंट निकाला और इसका क्या कर दिया, चार गुना कर दिया, और इस चार गुना करके पहले वाली यानी तीन यक्स में हमने इसको मिला दिया। मिलाने के बाद क्या होता है कि ये जो हमारी मूल संख्या है इससे 200 अधिक हो जाता है। चलिए सॉल्व करते हैं। तो तीन यक्स धन पचास एक कम पचास, पचास दूनी सौ और दो दूना चार कितना हो गया, दो यक्स बराबर यक्स धन आपका हो गया 200।
तीन यक्स में दो यक्स जोड़ेंगे कितना होगा? पाँच यक्स बराबर यक्स धन कितना हो जाएगा? दो सौ। तो पाँच यक्स माइनस यक्स बराबर कितना हो गया? दो सौ। चार यक्स बराबर कितना हो गया? दो सौ। यक्स बराबर दो सौ बटा चार कितना हो गया आपका? पचास। कौन सा ऑप्शन हमारा सही है? ऑप्शन नंबर बी हमारा क्या है? बिल्कुल सही है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। <clears throat> ग्यारह छक्के और पाँच बाउंड्री सहित विराट ने 150 रन बनाए। टोटल रन कितने बनाए? 150 बनाए। कहता है लगाने के बाद जो छक्का है उसके कुल स्कोर का कितना प्रतिशत है? तो देखिएगा, छक्के से कुल कितना रन बनाया उन्होंने? ग्यारह छक्का मारा है, एक छक्के पे छह रन मिलता है, यानी कुल छाछठ रन जो है उन्होंने छक्के से बनाया है। तो और टोटल रन कितना बनाया है? डेढ़ सौ बनाया है। तो ये कितना परसेंट हो जाएगा? गुणे सौ। क्या करेंगे? नेट PERCENTAGE निकालने के लिए हमें पहले ये देखना होगा कि कितना रन उन्होंने छक्के से मारा है। तो छाछठ रन छक्के से मारा है और टोटल रन कितना मारा है? डेढ़ सौ। और गुणे हमने क्या कर दिया? सौ। जीरो से जीरो कैंसिल कर दिया, पाँच तिहाई पंद्रह, पाँच दूना दस, और तीन से छाछठ कितनी बार में कटेगा? बाईस बार में कटेगा। और बाईस का गुणा दो में करें कितना हो गया? चौवालीस परसेंट का ये परिवर्तन, इसको चौवालीस परसेंट जो होगा ये वो रन होगा जो उन्होंने छक्के से प्राप्त किया है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। किसी कर्मचारी का वेतन पहले पचास प्रतिशत बढ़ता है, ठीक है, तो यक्स का मान मान लिया पचास, फिर कहता है चौवालीस प्रतिशत घट जाता है, तो वाई का मान क्या मान लिया? माइनस चौवालीस। तो नेट परिवर्तन क्या होता है? X plus Y plus X Y by hundred, यानी कि पचास माइनस चौवालीस प्लस पचास गुणे माइनस चौवालीस बटा सौ। पचास दूने सौ, दो से कितने बार में कटेगा? बाईस बार में कटेगा। पचास में से चौवालीस घटाएंगे कितना हो जाएगा? छः, और यहाँ पे कितना हो गया? माइनस बाईस। बाईस में से छः जाए कितना होगा? माइनस सोलह परसेंट आ गया। माइनस बताता है कि क्या हो रहा है, कमी हो रहा है। तो कौन सा ऑप्शन हमारा सही है? ऑप्शन नंबर बी हमारा क्या है? बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन देखेगा, एक वस्तु एक वस्तु के मूल्य में प्रतिवर्ष 20 प्रतिशत का अवमूल्यन होता है, तो दो वर्ष पहले खरीदा गया था। कब खरीदा गया था? दो वर्ष पहले खरीदा गया था। इस समय इसका मूल्य आठ हजार है। देखिएगा, मान लिया, माना दो साल पहले वह कितने में खरीदा गया था? यक्स रुपए में खरीदा गया था। तो अब एक साल के बाद इसका मूल्य 20 परसेंट घट गया, यानी कितना मूल्य हो गया इसका? अस्सी बटा सौ हो गया। फिर अगले साल, यानी दो साल की बात कर रहा है, तो पहले साल इसका मूल्य यक्स का 80 परसेंट हो जाता है, फिर दूसरे साल कितना हो जाता है? अस्सी परसेंट हो जाता है, यानी अस्सी बटा सौ। वर्तमान में इसका मूल्य है कितना? आठ हज़ार रुपये है। यानी यक्स का अस्सी बटा सौ गुणे अस्सी बटा सौ दो साल के लिए कितने के बराबर है? आठ हज़ार के बराबर है। तो एक्स का मान क्या होगा? जीरो से जीरो काट दीजिए, यहाँ से जीरो से ये जीरो काट दीजिए, तो एक्स का मान क्या होगा? आठ हज़ार गुणे सौ बटा आठ गुणे आठ। कितनी बार में कटेगा? एक हज़ार बार में कटेगा। फिर आठ से काटिएगा तो आठ एकम आठ, दो शून्य आठ दूनी सोलह, आठ पाँच चालीस, कितना होगा? बारह हज़ार पाँच सौ। कौन सा ऑप्शन सही है? ऑप्शन नंबर बी हमारा सही है। देखिएगा, ये जितने भी प्रश्न हैं बच्चों, ये सभी विगत वर्षों के परीक्षा में पूछे गए प्रश्न हैं, इसलिए इनको जरूर देख करके जाइए। हो सकता है कि इसी की तरह से क्वेश्चन आपको इस वर्ष में मिल जाए परीक्षा में, ठीक है। आगे देखिएगा, अब ध्यान से देखिए, ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है। यहाँ पे दो व्यक्ति हैं, एक ए है और एक क्या है, बी है। देखिए ध्यान से, मान लीजिए इनको पासिंग नंबर, ये बीच में कुछ पासिंग नंबर चाहिए था, अगर ये पासिंग नंबर मिलता है तो ये दोनों पास हो जाएंगे। अब होता क्या देखिएगा, ए कितना नंबर प्राप्त करता है, सड़सठ प्रतिशत नंबर प्राप्त करता है, ठीक है, जो उत्तीर्ण अंकों की तुलना में एक सौ बानवे ज़्यादा है। बी कितना प्राप्त करता है, सत्ताईस परसेंट अंक प्राप्त करता है, जो उत्तीर्ण अंकों से अड़तालीस अंकों से क्या हो जाता है, फेल हो जाता है। तब देखा ए प्राप्त करता है अड़तीस, सड़सठ परसेंट नंबर, बी कितना पड़ता है, सत्ताईस परसेंट नंबर। तो इन दोनों का अंतर कितना हो गया, दोनों के नंबर में अंतर में अंतर कितना हो गया, तो सड़सठ माइनस सत्ताईस कितना हो गया, चालीस परसेंट का अंतर इन दोनों में है। देखो ए जब सड़सठ परसेंट नंबर पाता है तो एक सौ बानवे नंबर अधिक पाता है। किससे एक सौ बानवे नंबर अधिक पाता है, ये जो पासिंग मार्क उसका है, हमने जो पासिंग मार्क सोचा है उससे वो एक सौ बानवे प्लस पाता है। अब बी जो है सत्ताईस परसेंट जो नंबर पाता है तो वो अड़तालीस अंकों से फेल हो जाता है, यानी कि पासिंग अंकों से अड़तालीस नंबर कम मिल जाता है। तो इन दोनों का अंतर अगर निकालेंगे तो एक सौ बानवे माइनस माइनस अड़तालीस कितना होगा, एक सौ बानवे धन अड़तालीस कितना हो जाएगा, दो सौ चालीस का। यानी इस तरीके से अगर हम अंकों का अंतर देखेंगे तो दो सौ चालीस आ रहा है, लेकिन यहाँ पर जो हमारा प्रतिशत में अंतर आ रहा है कि एक ने सड़सठ प्रतिशत नंबर पाया, दूसरे ने जो है सत्ताईस परसेंट नंबर पाया, तो दोनों का अंतर कितना है, चालीस परसेंट। एक बात हमेशा याद रखिएगा, जब भी कोई अंकों का सवाल होगा तो अंकों के सवाल में जो पूर्णांक होता है वो हमेशा सौ परसेंट के बराबर होता है। तो हम भी यहाँ पे क्या करेंगे, सौ परसेंट का मान निकालेंगे, ठीक है बच्चों। तो यहाँ पे देखो चालीस परसेंट का ये जो अंतर आ रहा है दो सौ चालीस के बराबर है। एक परसेंट का मान दो सौ चालीस बटा चालीस कितना हो गया आपका, छः आ गया। तो सौ परसेंट का मान कितना हो गया, छः सौ हो जाएगा, यानी कि उस परीक्षा का पूर्णांक कितना हो गया आपका, छः सौ। अब पूछता है कि उत्तीर्ण होने के लिए कितना अंक चाहिए, तो देखिएगा छः सौ का हम सत्ताईस परसेंट निकाल लेते हैं। देखो सत्ताईस परसेंट जब नंबर पाता है तो अड़तालीस अंकों से फेल हो जाता है, तो सत्ताईस परसेंट निकालेंगे और इसमें हम क्या करेंगे, अड़तालीस को क्या करेंगे, जोड़ देंगे, ठीक है। तो सौ छक्के छः सौ, तो छः सत्ते बयालीस का दो हाथ में आया चार, छः दूनी बारह, चार सोलह, एक सौ बासठ, आधन अड़तालीस कितना हो जाएगा, आठ दस का जीरो हाथ में आया एक, सात छः एक सात, चार एक ग्यारह और एक कितना हो गया दो सौ दस। कितना नंबर पाता है वो, दो सौ दस नंबर प्राप्त करता है, ठीक है। चलेगा फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, किसी किसी चुनाव में दो उम्मीदवार हैं, मान लीजिए पहला उम्मीदवार है और दूसरा उम्मीदवार है, एक को संतावन परसेंट नंबर मिला, संतावन परसेंट वोट मिला, माफ करिएगा, एक को संतावन परसेंट वोट मिला अगर मिला है तो मुझको बताइए कि दूसरे को कितना मिलेगा। अगर एक को सत्तावन परसेंट वोट मिला है तो जाहिर सी बात है दूसरे को कितना वोट मिला है, तैंतालीस परसेंट। दोनों के बीच में कितने वोटों का अंतर आ रहा है, तो सात में से तीन जाएगा चार, पाँच में से चार जाएगा एक, चौदह परसेंट वोटों का अंतर आ रहा है। और, और क्या कह रहा है कि वह दूसरे उम्मीदवार को 6524 वोटों से हरा देता है, यानी कि ये जो चौदह परसेंट का मान है ये 6524 के क्या होगा, बराबर होगा। तो एक परसेंट का मान कितना आएगा, 6524 बटा चौदह काटिए इसको तो कितना होगा, चौदह चौको छप्पन और पाँच चार नौ बानवे, चौदह छक्के चौरासी, <clears throat> छः दो आठ, चौदह छक्के चौरासी, तो हंड्रेड परसेंट कितना होगा, यानी कुल वोट निकालेंगे। याद रखिएगा जिस तरीके से पूर्णांक हमारा सौ परसेंट का होता है उसी तरीके से जो कुल मतदाता या जो कुल वोट हमारा होता है वो कितने परसेंट का होता है, सौ परसेंट का होता है। तो सौ परसेंट का मान निकालिए तो छियालीस छः डबल जीरो हो जाएगा, यानी छियालीस हजार छः सौ हमारा जो ये है ये हमारा टोटल वोट है। अच्छा, अब हमसे पूछ रहा है कि हारा हुआ उम्मीदवार कितना वोट पाया, तो हारा हुआ उम्मीदवार कितना वोट पाया है, तैंतालीस परसेंट वोट पाया है, तो छियालीस हजार छः सौ का तैंतालीस परसेंट निकालिएगा कितना हो जाएगा, तो मल्टीप्लाई करेंगे चार सौ छियासठ में तैंतालीस का गुणा करेंगे कितना आएगा, दो two double zero three eight. समझ में आ रहा है कौन सा ऑप्शन हमारा सही है, ऑप्शन नंबर बी हमारा क्या है, बिल्कुल सही है। चलिए come to the next question. एक परीक्षा में एक छात्रा ने पचासी परसेंट अंक प्राप्त किया। एक बात याद रखिएगा, जैसे मान लीजिए कि अगर किसी परीक्षा में बहुत सारे पेपर हैं, जैसे मान लीजिए पांच विषय है, तो अगर किसी ने पचासी परसेंट अंक प्राप्त किया तो इसका मतलब पचासी परसेंट एक औसत मूल्य को बताएगा, यानी पचासी परसेंट जो है वो सभी विषयों के मार्क्स के औसत को बताएगा। तो अगर हम ये कहना चाहते हैं कि अगर कुल पूर्णांक इसके यहाँ पे हमको किसके विषय में कुछ भी जानकारी नहीं है तो क्या होगा, देखिए ध्यान से। सबसे पहले अगर हम यहाँ याद करना चाहें कि पांचवें अंक में, तो पांचवें में।